सिंगल फेस लाइन में करंट का कैलकुलेशन कैसे करें? ये एक single phase motor है और ये मोटर दो किलो वाट का है, यानी 2000 वाट का है। तो हमें पावर का भी पता चल गया है कि ये मोटर कितना पावर लेता है। तो हमें एम्पियर निकालना है, यानी करंट निकालना है कि ये मोटर कितने एम्पियर करंट खींचता है। तो एम्पियर यानी करंट निकालने का फॉर्मूला होता है आई। करंट को हम आई से डिनोट करते हैं। I equals to watt divided by voltage into power factor. Okay, तो वाट का वैल्यू तो हमें पता चल गया है 2000 वाट। जो वोल्टेज हमारे घर में आता है सिंगल फेज में वो 220 से 240 के अंदर आता है, तो हम 220 मान के चलेंगे। और जो पावर फैक्टर है वो हम हमेशा 0.8 ही रख के चलेंगे, क्योंकि जो ये मोटर है तो ये एक इंडक्टिव लोड होता है, इसलिए हमें पावर फैक्टर रखना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो जब हम वोल्टेज और पावर फैक्टर को मल्टीप्लाई करते हैं तो वैल्यू आ जाता है 176। ओके, और जब हम 2000 को 176 से डिवाइड करते हैं तो वैल्यू आता है 11.36। जो ये वैल्यू निकला है ये एम्पियर है, मतलब कि जो 2 किलोवाट का मोटर है ये 11.36 एम्पियर और आप बोल सकते हैं 12 एम्पियर अप्रोक्स करंट लेती है। ओके, तो आपको 2 किलोवाट के मोटर के लिए 2.5 Sqmm का Wire का यूज़ करना होगा और जो MCB आपको यूज़ करना है वो 16 एम्पियर का टाइप सी MCB use करना होगा। ओके, housewiring से रिलेटेड मैंने बहुत सारे वीडियोस अपलोड किए हुए हैं, तो प्लीज़ एक बार जाके ज़रूर देखिएगा। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you very much. आप सबका दिन बहुत ही शुभ रहे, बहुत ही अच्छा रहे।